सांगठनिक बात व्यवहार, सांगठनिक बात व्यवहार नवा हिस्सा है। सबसे प्यारा व्यक्ति का नाम, सबसे प्यारा व्यक्ति का नाम आ, लोगों के नाम याद रखने चाहिए, लोगों के नाम याद रखने चाहिए। Try to remember people's name, people's name. हम जिस जिस व्यक्ति से बात करते हैं या जिसको हम संगठन में लाना चाहते हैं, हमें उस व्यक्ति का नाम याद रखना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है, the average man, the second point, the average man is more interested in his own name, in his own name than he is in all the other names on earth put together, put together. The average man is more interested in his own name, own name than he is in all the other names on earth put together, put together. औसतन आदमी अपने नाम के प्रति ज़्यादा रुचि लेता है, औसतन आदमी अपने नाम के प्रति ज़्यादा रुचि लेता है, लेता है। इसलिए हमें लोगों के नाम को याद रखना चाहिए, खास करके जिनको आप अपने संगठन में शामिल करना चाहते हैं। थर्ड पॉइंट है, to recall a voter's name is statesmanship. To recall a voter's name is statesmanship. एक मतदाता का नाम लेकर पुकारना राजनीतिक कौशल है। एक मतदाता का नाम लेकर पुकारना राजनीतिक कौशल है। खास करके जो राजनीति के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ऐसे बहुत से नेताओं को हमने देखा है अपनी ज़िंदगी में जो कि वोटर का नाम, गांव-गांव के वोटर का नाम याद रखते थे और उनका खास करके अपने कार्यकर्ताओं का नाम याद रखते थे और उस गांव में जाते थे तो उस कार्यकर्ता को पुकारते थे, पुकारते थे, लोग आते थे। तो ये जो है राजनीतिक कौशल बोलते हैं। हमारे मूल निवासी बहुजन इस राजनीतिक कौशल कौशल को नहीं जानते हैं, इसलिए हम लोगों ने सोचा कि इस टॉपिक को यहाँ रखा जाए। फोर्थ पॉइंट है, to forget it is oblivion, it is oblivion. इसका मतलब है भूल जाने का तात्पर्य है बेखबर होना। भूल जाने का तात्पर्य है बेखबर होना। अगर कोई राजनेता अपने कार्यकर्ता का नाम भूल जाता है तो इसका मतलब है कि उस कार्यकर्ता से उसका ज़्यादा इंटरेक्शन नहीं हो रहा है, एक तरह से वो बेखबर हो गया है, उसको कोई सूचना नहीं है कि उसका कार्यकर्ता क्या कर रहा क्या नहीं कर रहा है। तो इसलिए जो राजनीतिक कार्यकर्ता होते हैं उनको जो है अपने कार्यकर्ताओं का नाम याद रखना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट है, good manners are made up of petty sacrifices. Emerson, Emerson कहते हैं good manners are made up of petty sacrifices. इसका मतलब हुआ छोटी छोटी गंदी बातों के त्याग देने से अच्छा आचरण बनता है। अच्छा आचरण कैसे बनता है? जो छोटी छोटी हमारे अंदर गंदी बातें होती हैं उसको हम अगर त्याग देते हैं तो हमारा आचरण अच्छा हो जाता है। तो लोगों का नाम याद न रखना, ये गंदी आदत है। तो इस गंदी आदत को अगर हम छोड़ देते हैं तो हमारा आचरण अच्छा बन सकता है और हम लोगों के बीच में लोकप्रिय हो सकते हैं। तो ये इमर्सन कहते हैं good manners are made up of petty sacrifices, यानी छोटी छोटी जो गंदी आदतें हैं उनको छोड़ देने से हमारा आचरण अच्छा हो जाता है। सिक्स्थ पॉइंट है, सिक्स्थ पॉइंट है, a man's name is to him the sweetest and most important sound in any language. A man's name is to him the sweetest and most important sound in any language. किसी भी भाषा में एक व्यक्ति का नाम उसके लिए सबसे मधुर एवं सबसे महत्वपूर्ण ध्वनि होती है। किसी भी भाषा में एक व्यक्ति का नाम उसके लिए सबसे मधुर एवं सबसे महत्वपूर्ण ध्वनि होती है। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट जो थे, जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे रूजवेल्ट साहब, वो जो है अपने अपने जो उनके जो राष्ट्रपति भवन में थे, जो का, जो कामगार थे, सबका नाम याद रखते थे और सबका नाम लेकर पुकारते थे और नाम को बहुत अच्छी तरह से लेते थे। ये क्यों? क्योंकि लोगों को अपना नाम बड़ा प्यारा होता है, अपना नाम अगर बड़ा प्यारा होता है। साथियों साथियों अगला पॉइंट है, Shudra's name is, seventh name है, Shudra's name is condemned. Shudra's name is condemned. जो हमारे यहाँ एक मनुस्मृति है जो शैतान लोग ले आए हमारे इस देश के अंदर, तो मनुस्मृति ने क्या किया है, वर्ण व्यवस्था बनाई है, ऊंच नीच की व्यवस्था बनाई है, गैर बराबरी की व्यवस्था बनाई है। तो उसने ऐसी व्यवस्था बनाई है कि इस देश का जो मूल निवासी है, बहुजन है, जिसे शूद्र कहते हैं, शूद्र अतिशूद्र कहते हैं, तो उसका नामकरण कैसे किया जाए, उसका नामकरण जो है निंदनीय होना चाहिए, घृणा हो उसके अंदर हो, होनी चाहिए नाम से। तो इसीलिए हमारे लोगों का नाम रखते हैं घुरहू, कतवारू, मंगरू, बुधैया और घसीटा, इस टाइप का नाम हमारे शूद्रों का रखा जाता है। और पूर्वांचल में हम देख सकते हैं, जैसे गोरखपुर से लेकर वाराणसी के बीच में आप देख सकते हैं कि जो शूद्र अतिशूद्र के लोग थे, यानी ओबीसी के लोग थे, एससी एसटी के लोग थे, सबके नाम के आगे लास्ट में राम लिखा जाता था। राम सुख राम, राम सुख राम, राम बचन राम, ऐसे लिखा जाता था। और क्यों लिखा जाता था अब ये इसको खोजना पड़ेगा, लेकिन राम को जो है घृणित समझा जाता था उस समय। आज परिस्थिति बदल गई है। आज वो लोग क्या करते हैं कि अब जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं, राम के साथ श्री लगा दिया है, तो ये आतंकवादी नारा बन गया है। लेकिन एक लंबे अरसे अरसे तक ये जो राम शब्द था, ये घृणित शब्द था भारत के समाज में, और ये शूद्र अतिशूद्र के नाम के पीछे ये लगता था। लेकिन अब देश आज़ाद हुआ है, नया संविधान बना है, तो लोग आज़ाद हो गए हैं, लोग अपने ढंग से अपने नाम को रख रहे हैं। तो लेकिन फिर भी अभी आप पुराने लोगों को आप देखिए तो उनके नाम के आ, जो पीछे जो टाइटल लगती है वो राम स राम ही लगता है, या उनके नाम ऐसे होते हैं घुरहू, कतवारू, पतवारू, घसीटा, मंगरू, बुधैया, इस इस टाइप के उनके नाम मिलते हैं। तो तो इसलिए साथियों, नाम जो है आदमी का प्यारा होता है और किसी भी आदमी के सही नाम को पुकारना चाहिए, सही उच्चारण से पुकारना चाहिए, उससे आपको भी सम्मान मिलेगा और उसको भी सम्मान मिलेगा और वो आपके संगठन के साथ जुड़ेगा। अगर आप किसी व्यक्ति को सम्मानित नहीं करोगे, उसका गलत नाम लोगे, गलत ढंग से उच्चारण करोगे, तो वो आपके साथ नहीं जुड़ने वाला है, वो आपके साथ में नहीं जुड़ने वाला है। लास्ट पॉइंट है साथियों, if you do not do this you are headed for troubles. If you do not do this you are headed for troubles. अगर आप लोगों का सही नाम नहीं लेते हो तो आपको जीवन में कठिनाई हो सकती है। हमारे जो मूल निवासी बहुजन के नेता जो असफल हो जाते हैं राजनीति में, असफल हो रहे हैं, हो जाते हैं, होते भी रहेंगे अगर इसको नहीं करेंगे, नहीं अपने कार्यकर्ताओं का नाम नहीं याद रखते, उसकी चिंता ही नहीं करते, उनके अंदर सुप्रीमोगिरी सूझी हुई है, तानाशाही सूझी हुई है, तो वो जो है जैसे पहले सामंत लोग रहते थे, राजा लोग रहते थे, व्यवहार करते थे, वैसे ये हजारों वर्षों से गुलाम जो S C S T O B C के नेता हैं, जब इनको राजनीति करने का मौका मिला है, संविधान के माध्यम से मौका मिला है, बाबा साहब अंबेडकर के माध्यम से उनको अधिकार मिला है, तो अपने कार्यकर्ताओं का नाम याद नहीं रखते हैं। और याद भी रखते हैं तो जैसे कहा घुरहू, कतवारू, पतवारू, इस, इस तरह से नाम लेकर के पुकारते हैं, तो ये इससे हमको असफलता जीवन में मिलने जा रही है, इससे हम बहुत आ, आ, अच्छे से ढंग से आगे नहीं जा सकते हैं। तो एक राजनीतिक नेता का राजनीतिक कौशल यही है कि वो अपने कार्यकर्ताओं के नाम को सही ढंग से याद रखे और अच्छे से उनके नाम को पुकारे, क्योंकि हर व्यक्ति जो है अपने नाम को बहुत पसंद करता है, अपने नाम को बहुत पसंद करता है, उसको अपना नाम बड़ा प्यारा होता है।